हेलो गाइस, मैं Pawan Choudhary. जैसा कि कल की वीडियोस के अंदर हमने आपको बताया था कि SOG की रिपोर्ट आ चुकी है, जो कि Rajasthan CHO का 19 फरवरी को एग्जाम हुआ था, उसके रिगार्डिंग SOG को सौंपा गया था चयन बोर्ड ने कि आप रिपोर्ट बताएं, उसके बाद में कैंसिल होगा नहीं होगा, दोबारा करवाएंगे नहीं करवाएंगे, डिसीजन लेंगे। SOG ने कल रिपोर्ट दे दिया था चयन बोर्ड को कि आपने बताया कि नवासी क्वेश्चन आए हैं, तो मतलब आप ही डिसीजन ले लो, पेपर दोबारा करवाना चाहिए नहीं करवाना चाहिए, हमें कोई पता नहीं है। फिर क्या किया चयन बोर्ड ने वापस से उसको SOG को आज लेटर लिखा है, 19 तारीख का न्यू अपडेट है, जिसके अंदर वापस से SOG को रिपोर्ट लेटर लिखा है और उसके अंदर SOG से इस बार ये डिमांड की है कि आप तो हमें ये बता दीजिए कितने टाइम पहले पेपर आउट हुआ था। लोग कुछ तो बोल रहे हैं कि नाइट को ही आ गया था पेपर, ये तो सरासर बकवास है, नाइट को पेपर नहीं आया था। ओके, कुछ बोल रहे हैं सुबह सात बजे आया था, हाँ ये बात है, सात साढ़े सात के आसपास पेपर आया था, जैसा कि ज़्यादातर स्टूडेंट से सुनने को मिलता है। तो चयन बोर्ड ने ये बोला है कि SOG तो आप इतना काम कर दीजिए कि बता दीजिए कितने बजे पेपर आउट हुआ था, यानी कितने बजे बच्चों के पास पहुंचा था और कितने बच्चों के पास पहुंचा था। तो ये क्या है, ये यहाँ पे भी साफ साफ दे रखा है कि अब पत्रों का सिलसिला आवाजाही चल रही है। SOG कभी तो चयन बोर्ड को लिख रहा है, कभी चयन बोर्ड SOG को लग रहा है। सीधा सा मतलब इनका यही है कि वैकेंसी को एक बार रोक के रखो, इनका चुनाव जो भी है वो हो जाए तब तक इसको आगे नहीं चलने देना है, नहीं तो इसको आगे बढ़ने देना है, नहीं कुछ करना है। ये कल की जो आया था अपडेट, ये उसको भी यहाँ पे ऐड करके रखा हुआ है, लिखा है कि राजस्थान पत्रिका अंदर आया था पेपर लीक पर खुद निर्णय ले चयन बोर्ड, ये आयोग ने बोला, SOG ने बोला था। ओके, तो SOG ने अपने हाथ खड़े कर दिए, वापस चयन बोर्ड ने उसको पेपर पत्र लिख के वापस से उनको वापस से बोल दिया कि आप बताओ ये रिपोर्ट, उसके बाद डिसीजन लेंगे। मतलब ये सरासर बच्चों के साथ मजाक किया जा रहा है एक तरीके से। देखिएगा SOG ने मिलने वाली जानकारी के बाद आगे निर्णय लेंगे। भाई साहब किस चीज़ का निर्णय लेंगे आपको सबको पता है, गवर्नमेंट को भी पता है, जो हुआ था वो रेयरली पता है, कोई पब्लिकली बोले या नहीं बोले, बाकी आप सबको पता है। डिसीजन आपके ऊपर है कि चयन बोर्ड ही लेगा। SOG ने तो कल ही बोल दिया, तो SOG दोबारा इस मामले के अंदर हस्तक्षेप नहीं करेगी। वो इतना बता सकती है कितने बजे पेपर आउट हुआ था। और मेरा मानना यही है कि स्टूडेंट्स के ज़्यादातर कमेंट आए हैं जो उसके थ्रू पता चला है कि सुबह सात बजे के आसपास, सात सवा सात साढ़े सात के आसपास ही पेपर आउट हुआ था, पेपर निकला था। और जो रफ रजिस्टर एक पेपर आया था जिसके अंदर व्हाइट पेज के ऊपर सीधे क्वेश्चन लिखे हुए थे, उनके अंदर क्वेश्चन रेयरली किसी ने पढ़े हैं। जो बोल रहे हैं कि पढ़े हैं, मैंने कुछ ने कमेंट आया था कल आ, कि हमने पढ़े थे, तो आपने पढ़े थे तो आप क्यों आउट करवाना चाह रहे हो? आपको तो फ़ायदा ही है ना, आपका अगर पेपर अच्छा हो गया तो आपको तो फ़ायदा ही है, आपको नौकरी चाहिए नहीं। ये सरासर गलत है। जिस भी स्टूडेंट्स को पेपर मिला था वो कुछ नहीं बोल रहा। ओके, पाँच सात दस जितने भी स्टूडेंट्स को मिला था, जो बोल रहे हैं उनका पेपर या तो सही नहीं हुआ, उनकी तैयारी नहीं थी, या फिर उनको इस भर्ती को क्लियर होने ही नहीं देना है, अपनी राजनीति खेलनी है बीच के अंदर, जो कि नर्सिंग के अंदर कुछ राजनेता जो बन रहे हैं अपनी सीट पक्की कर लेंगे, आपको यूज में लेकर छोड़ देंगे, आपकी नौकरी ऐसी की ऐसी कटकी रह जाएगी। आपको खुद का दिमाग खुद से ही लगाना है, वो आपको नौकरी लगा के नहीं देंगे, वो अपनी सीट पक्की कर रहे हैं, पॉपुलरिटी कमा रहे हैं। आप मूवीज़ खूब देखते हो ना, बस सेम ही सीन चल रहा है आजकल। तो अपने आपको समझाइए और जो फाइनल गवर्नमेंट का डिसीजन है उसी का वेट कीजिए। हम ये नहीं कह रहे पेपर दोबारा होना चाहिए या ये नहीं कह रहे पेपर होना चाहिए, मैं दोनों तरफ ही नहीं हूँ, मेरा तो काम है अपडेट देना। अब जो कमेंट आप करते हो उसका रिस्पॉन्स मेरा देना जिम्मेदारी है कि आप क्या पूछ रहे हो क्या नहीं पूछ रहे हो। बाकी जो गवर्नमेंट फाइनल डिसीजन देगी हम सबको उसी को ही मानना है, आपके कहने मेरे कहने से कुछ नहीं होगा। बाकी आ, मौके की बात यह है कि ये टाइम ज़ाया कर रहे हैं। SOG कभी चयन बोर्ड को लिख रहा है, चयन बोर्ड कभी SOG को लिख रहा है। सबसे पहले चयन बोर्ड ने SOG को बताया था कि नवासी परसेंट आए थे, तो चयन बोर्ड की इतना दिमाग है, चयन बोर्ड के लोग जो बैठते हैं उनको तो इतना तो पता है कि नवासी क्वेश्चन आए थे तो आप ही खुद ही आउट कर देते। SOG की तरफ लेटर भेज के टाइम वेस्ट करने की क्या जरूरत थी? और रिस्पांस क्या आया लास्ट में SOG से? SOG से यही रिस्पांस आया कि आपने पहले ही बोल दिया कि नवासी क्वेश्चन आउट हुए तो हमसे क्या चाहते हो आप, आप तो खुद ही आउट कर लो। कल ये SOG की रिपोर्ट आ गई, आज फिर चयन बोर्ड ने वापस SOG को रिपोर्ट भेज दी कि चलो ये तो मान लिया कि हमने आपको बता दिया नवासी क्वेश्चन आउट थे तो आप ही डिसीजन ले लो, आप तो हमें ये बता दो कितने बजे आउट हुआ था और कितने स्टूडेंट्स के पास ये पेपर गया था, कितने लोगों के पास व्हाट्सएप पर गया था। तो ये सिलसिला चलता ही रहेगा, आपको इसके मैटर के अंदर नहीं उलझना है ज़्यादा। और जो नेता बन रहे हैं नर्सिंग के अंदर उनका समर्थन बिल्कुल से बंद कर दो तो मेरे हिसाब से फ़ायदे में रहोगे, क्योंकि ये वैकेंसी अगर क्लियर नहीं होगी तो आगे वैकेंसी की उम्मीद छोड़ दो, क्योंकि पीछे वाली वैकेंसी आपको पता है 2019 से 2022 तक चली थी, तीन चार साल, जिसमें तीन चार वैकेंसियाँ हो जानी चाहिए थी, बट वैकेंसी एक हुई। क्यों हुई? इन नेताओं की वजह से। इन नेताओं ने बात को बतंगड़ बना के वैकेंसी को रुकवा देते हैं, कभी कुछ करवा देते हैं, कभी कुछ करवा देते हैं। ये अकेले नहीं कर सकते, इसमें इनका कोई कसूर नहीं है, आप सब लोग इनका समर्थन कर रहे हो, इसके चलते अपने बेरोजगार भाई जो नौकरी भी नहीं लग पाते और नई वैकेंसी की उम्मीद भी बंद कर देते हैं। मान के चलो इस वैकेंसी को अगर बिना किसी झंझट के कंप्लीट कर दिया जाता है, चलो थोड़ा बहुत आउट हुआ तो हो गया, सब में पेपर आउट होता है, कौन सी नई बात है। कुछ भी करवा के अब दोबारा पेपर करवाओगे तो क्या ऐसे आपको लगता है कि पेपर आउट नहीं होगा? हम कह रहे हैं कि पेपर आउट होगा, हाँ रेयरली हो, एक परसेंट हो, दो परसेंट हो, दस परसेंट हो, ये मैटर नहीं करता, आउट मतलब आउट है ना, एक परसेंट हुआ हो या बीस परसेंट हुआ हो, आउट होता है। तो ये वैकेंसी अगर क्लियर होती है तो नया रास्ता कम से कम खुलता है, क्राउड कम होता है, बेरोजगारी कम होती है। तो ये आपको खुद को सोचने की बात है, पढ़े लिखे हो, किसी के बहकावे में मत आओ और ईमानदारी से आपको जो पता है उसी का कमेंट किया करो और उसी को पब्लिकली जो बोल रहे हो ना उसी के बारे में बताया करो। लोगों की सुनी सुनाई बातों पर विश्वास आपको नहीं करना है, नहीं तो ऐसे ही अटकते रह जाओगे, आप भी बेरोजगार रह जाओगे और अपना भाईचारा जो भी है वो भी बेरोजगार रह जाएगा। अपना तो मकसद ये है, अपन लगे ठीक है, नहीं लगे दो दिन लेट लगे कोई दिक्कत नहीं, बट वैकेंसी तो टाइम टू टाइम आएगी ना, तो अपन भी लग जाएंगे। ओके, और बहुत सारे जो कमेंट कर रहे हैं वो ऑलरेडी लगे हुए हैं कहीं ना कहीं, उनको तो बस आ, बोलते हैं ना कुछ नहीं करनी है, वो वाली बात है। ओके, तो धैर्य बना के रखें। SOG की फिर से रिपोर्ट आई और रिपोर्ट के अंदर सस्पेक्टेड तो यही लग रहा है कि वो बोलेंगे सात साढ़े सात के पास आउट हुआ था और पाँच सात दस पंद्रह बंदों के पास ही पेपर आउट हुआ था, बस हमारा तो मानना यही है। बाकी वेट करते हैं SOG की रिपोर्ट का वापस से रिपोर्ट कब आती है और कितना बजे आउट हुआ था और कितने बच्चों के पास गया था, ये भी आपको फाइनली जल्दी ही मिल जाएगा। और मैं वीडियो कर, कवर करके आपको जरूर बताऊंगा कि रिपोर्ट क्या रही। और जहां तक पॉसिबल है लग ये रहा है कि पेपर दोबारा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इनका मकसद यही है बात को घुमा फिरा के अगर करवाना होता तो दूसरे दिन ही जो बेरोजगार एकीकृत छात्र संघ है उन्होंने चयन बोर्ड को बोला था तो दूसरे दिन ही इनको पता चल गया था नवासी क्वेश्चन आए थे, तो उसी टाइम ही आउट कर सकते थे, बट इन्होंने नहीं किया, टाइम वेस्ट कर रहे हैं। मतलब कहीं ना कहीं इस बात को ये भी मान रहे हैं कि आउट हुआ था बट ये दोबारा करवाएंगे ही नहीं।
बाकी तो देखते हैं, फाइनल डिसीजन आएगा उसी के ऊपर डिपेंड करता है, हम और आप कुछ नहीं करने वाले। बाकी आपका समर्थन जो है वो एक पॉजिटिव वे के अंदर होना चाहिए, इन नेताओं से हट के होना चाहिए। ये समर्थन अच्छा कर रहे हैं तो अच्छा करो, अगर ये गलत कर रहे हैं तो आपके अंदर इतनी समझ है, आप इनका समर्थन नहीं करो तो सही रहोगे। अपना बेरोजगार भाईचारा है, ये ज़रूरी है, ये तो अपनी सीट निकाल के कहीं ना कहीं कुछ बन जाएंगे। ओके, छोटी मोटी पोस्ट भी हासिल कर लेंगे, नेता न्यांगला बन जाएंगे तो इनका काम चल जाएगा, अपना घर अपने से ही चलेगा। इसलिए फालतू की बातों के अंदर बहकावे में आके ऐसे कमेंट ना करें। ओके, तो आज के इस अपडेट के अंदर इतना ही बताना यही था कि मजाक चल रही है एक तरीके से। चयन बोर्ड को पहले छात्र संघों ने बताया कि आउट हुआ है, चयन बोर्ड ने SOG को बोल दिया कि नवासी क्वेश्चन आउट हुए हैं, SOG ने चयन बोर्ड को वापस बोल दिया कि नवासी क्वेश्चन आउट हुए हैं तो हमें क्या पूछ रहे हो, आप खुद ही आउट कर दो। चयन बोर्ड ने फिर SOG को रिपोर्ट लिखा है कि कितने बजे आउट और कितने स्टूडेंट्स को मिला ये बताओ, क्या चल रहा है ये। चलो कोई नहीं, जो आपका समझ है वो आपके पास है, मेरे कहने नहीं कहने से कुछ नहीं होने वाला। बाकी तो कोई अपडेट इन्फॉर्मेशन आएगा जरूर बताएंगे और हम जरूर बताएंगे, जो भी आएगा वो बताते रहेंगे। ये इसका मतलब ये नहीं कि हम बता रहे हैं, ये न्यूज़पेपर की कटिंग दिखा रहे हैं, हमारा क्या कसूर है इसके अंदर, है ना। होगा नहीं होगा इसे हमें कोई अच्छा भला या किसी से कोई मतलब द्वेष नहीं है कि होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, होगा वही जो गवर्नमेंट करना चाहेगी। मेरा तो कहने का मतलब है ये है कि हो पेपर दोबारा तो जल्दी से हो, अगर नहीं हो रहा है तो कहानी को खत्म करके दोबारा से रिजल्ट निकाल के इसको दोबारा भर्ती को क्लियर करवाओ ताकि नई भर्ती आने की उम्मीद बढ़े और बेरोजगारी हटे अपनी कहीं ना कहीं। ओके, तो आज की इस अपडेट के अंदर इतना ही। उम्मीद करते हैं सही लगा होगा वीडियोस, कमेंट करके बता देना। हमारा ओपिनियन किसी भी तरफ नहीं है, पॉजिटिव भी नहीं है, नेगेटिव भी नहीं है, हमारा काम है इन्फॉर्मेशन देना। बाकी आपका सोच है, आपकी समझ है, जो कमेंट करोगे कमेंट करोगे। Okay, thank you, bye bye.